अभी तक हमने जो ADVERB के टाइप्स पढ़े और वो प्लेन वाक्य हैं, सादे वाक्य बिल्कुल, कोई प्रश्नवाचक नहीं है उसमें। ये सादे वाक्यों में निकले हुए ADVERB को हमने कैटेगराइज किया, उनको वर्गीकरण किया। Now let's come to another kind of adverb which are interrogative, जो प्रश्नवाचक हैं, यानी वे ADVERB जो प्रश्न बनाते हैं, और चूंकि वो प्रश्न बनाते हैं इसलिए वो इंटरोगेटिव ADVERB कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? इंटरोगेटिव ADVERB, प्रश्नवाचक क्रिया विशेषण। इन प्रश्नवाचक क्रिया विशेषण को थोड़ा देखें, बहुत सरल है। वैसे तो प्रश्न क्रिया विशेषण जो है वो हमने देखा करीब छह प्रकार के। प्रश्नवाचक क्रिया विशेषण वे शब्द हैं जो प्रश्न के रूप में रहते हैं, लेकिन इन छयों में से किसी न किसी एक वर्ग में आएंगे ही। ये वह दूसरे शब्दों में what I am trying to say is that these words are adverb. Which adverb? Interrogative adverb. Now, apart from being interrogative adverbs, they also fall under one or the other categories that we have discussed earlier. प्रश्नवाचक क्रिया विशेषण होने के अलावा ये जो हमने पहले जो छह श्रेणियां पढ़ी उसमें से भी ये किसी न किसी एक श्रेणी में आते हैं। बात और स्पष्ट करने के लिए देखिए, वेयर इज अब्दुल, क्या बोला मैंने? वेयर इज अब्दुल, ये क्या बताता है? उत्तर, उत्तर जो निकलेगा वो कौन सा ADVERB बताएगा? जगह बताएगा ना, तो ADVERB ऑफ प्लेस होगा। तो वेयर इज अब्दुल में वेयर इज, वेयर शब्द इज इंटरोगेटिव, सवाल पूछने वाला ADVERB है ये। चूंकि ये सवाल पूछने वाला ADVERB है इसलिए प्रश्नवाचक क्रिया विशेषण कहेंगे, प्रश्नवाचक ADVERB, questioning adverb, interrogative adverb, and because it answers a place, it will also be called adverb of place. Interrogative adverb of place. Similarly, when did you come? ये समय बता रहा है। When क्या बता रहा है? समय बता रहा है। When did you come? तुम कब आए? तो कब समय बता रहा है। उत्तर आएगा मैं सुबह आया, शाम आया, पाँच बजे आया, दोपहर आया, कल आया, परसों आऊँगा। So it is interrogative adverb of time. Similarly, why are you late?
कारण पूछ रहा है, रीजन पूछ रहा है, तो interrogative of interrogative adverb of reason, कारण पूछ रहा है। Similarly, how did you do that, तुमने वो कैसे किया, कैसे किया, अच्छे से किया, बुरा किया। मैनर, तो it is interrogative adverb of manner, how. Similarly, how many boys are there in your class, how many boys are there in your class, क्या बताएगा ये? It will tell you the quantity. तो the adverb of number, interrogative adverb of number और interrogative adverb of quantity. And last is how is, how tall is that building, how tall is Taj Mahal, कितना ऊंचा है, क्या बता रहा है? डिग्री, इतना ऊंचा है, इतना ऊंचा है, पाँच मीटर ऊंचा है, यदि बोले पाँच मीटर तो नंबर हो गया। लेकिन यदि मैं बोलता हूँ इतना ऊंचा है, उतना बड़ा है, तो जो इतना उतना जो आ रहा है वो वेरी टॉल, वेरी शॉर्ट, तो वेरी शब्द जो आ रहा है वह ADVERB है, right. So this is how we say how high is tower, very tall, it's very tall. So in other word we have interrogative adverbs and all of them, where, when, how, why, how and how, they come under different categories. Mind you, how also comes under manner, it comes under number, it also comes under degree. How शब्द के तीन अलग-अलग अर्थ हो गए। How did you come, कैसे आए हो, कार से, वहां पे how. How many boys, कितने बच्चे हैं, हाउ का अर्थ मीनिंग हो गया कितने, पहले में हाउ का अर्थ था कैसे, और तीसरे में how tall, कितना ऊंचा। तो ये तीनों हाउ शब्द तीनों में आ गया है, मैनर में भी, क्वांटिटी में भी और डिग्री में भी। This is about interrogative. थोड़ा सा हम और जान लें इंटरोगेटिव में एक और वेयर शब्द जो आपने देखा, where is Abdul, it shows you the place. Now if I say show me the house where he was sleeping, मुझे वो घर बताओ जहां वो सो रहा था, तो ये तो स्पष्ट हो गया, वेयर जो है वो सो रहा था कि क्रिया को स्पष्ट करता है। वेयर क्या करता है, सो रहा था जो क्रिया है उसकी विशेषता बता रहा है, उसको स्पष्ट कर रहा है। लेकिन यदि इसके साथ ही वेयर रिलेटिव प्रोनाउन की तरह उसका उपयोग कर सकते हैं, मकान के where, where is that house, तो वेयर का उपयोग देखिए कैसे बदल गया। इसमें हम संबंधवाचक क्रिया विशेषण यानी रिलेटिव ADVERB कहेंगे इसे। इसे क्या कहेंगे? रिलेटिव ADVERB. जैसे this is the reason why I left, ये वो कारण है जिसके कारण, ये वो रीजन है जिसके कारण मैंने छोड़ा। Why I left. Now why का अर्थ यहाँ क्या हो गया? वाई मतलब क्यों? और एक मैंने बताया था why are you late, तुम क्यों लेट हो, तो रीजन बताया था। अब यहाँ देखिए this is the reason why I left. तो यहाँ ये संबंधवाचक क्रिया विशेषण का उदाहरण है। तो we have another type of क्रिया विशेषण now, relative adverb. Relative adverb. Do you know when the Punjab mail will come? When, क्या तुमको मालूम है कब आएगी? तो यहाँ पे व्हेन जो है that becomes relative adverb. ये प्रोनाउन भी है, रिलेटिव प्रोनाउन। रिलेटिव प्रोनाउन के साथ ही हम इसको संबंधवाचक क्रिया विशेषण के रूप में उपयोग कर रहे हैं। तो this is called relative adverb, example of relative adverb. Now we see, after having understood simple adverbs and six categories, after having un- understood interrogative adverb and also that all interrogative adverbs fall under one or the other six categories. अब हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं। प्रयोग के अनुसार तीन वर्गों में बांटते हैं। सिंपल ADVERB, जैसा हमने कहा I can hardly believe it, जो किसी क्रिया विशेषण या क्रिया विशेषण के अर्थ को स्पष्ट करता है, वो सिंपल ADVERB हुआ। दूसरा हमने पढ़ा प्रश्नवाचक ADVERB, जो प्रश्न पूछने के लिए उपयोग होता है, जैसे why are you late, अभी जो पढ़ा। और तीसरा हमने पढ़ा रिलेटिव ADVERB। तो तीन टाइप के हमने ADVERB पढ़े जो किसी पूर्ववर्ती संज्ञा की ओर संकेत करते हैं, जैसे I remember the house where he was born, I remember the house where he was born. Where कहाँ, जहाँ वो पैदा हुआ था। I remember the house where he was born. So इस प्रकार ये देखा जाएगा कि there are three types of adverbs, that's what we have understood. And further if you notice, साधारण क्रिया विशेषण जो है सिंपल, सिंपल ADVERB किसी शब्द को स्पष्ट करते हैं। सिंपल ADVERB किसी शब्द को आ, की विशेषता बताते हैं, किसी क्रिया की विशेषता बताते हैं, केवल शब्द को स्पष्ट करते हैं, या हम कह सकते हैं शब्द को केवल स्पष्ट करते हैं, बस। दूसरा है प्रश्नवाचक विशेषण, किसी प्रश्न को प्रस्तुत करते हैं, ये शब्द स्पष्ट नहीं करते, कुछ भी स्पष्ट नहीं करते, प्रश्न पूछते हैं। और तीसरी की यदि हम बात करें संबंधवाचक यानी रिलेटिव, तो किसी पूर्ववर्ती उसकी ओर संकेत करते हैं। I remember when I had met him, I remember he had gone there.
I mean, not he had gone there. I remember how tall he was when he was young. ये रिलेटिव पहले वाले के पहले के संबंध बताते तो तीन तरीके के हमने देख लिए एक तरीके से वर्गीकरण में। Now we move to further understanding of adverb. अब हम ADVERB को थोड़ा और जानने की कोशिश करें और forms of adverb is another topic that you must understand. Forms of adverb, adverb के प्रकार, रूप। आ, कुछ क्रिया विशेषणों का तो वही रूप होता है जो सामान्य विशेषण, अर्थात कुछ शब्दों का प्रयोग विशेषण की तरह और कुछ का क्रिया विशेषण की तरह भी होता है। तो now we will based on the types, based on the form, रूप, अब हम थोड़ा सा ADVERB को और जानें। He spoke in a loud voice. Voice कैसी वॉइस? लाउड। वॉइस क्या है? वॉइस क्या है? क्रिया है क्या? नहीं है। वॉइस क्या है? वॉइस हो गया संज्ञा। संज्ञा की विशेषता बता रहा है। कैसी आवाज? ऊंची आवाज। तो ये क्या हो गया? ऊंचा विशेषण। अब इसको यदि हम ADVERB के जैसे ऊंचा को हम लाउड को हम ADVERB में कैसे यूज करते हैं? Don't talk loudly. Don't talk loudly यानी लाउड वर्ड एडजेक्टिव है और उसको हमने एल वाई लगाकर ADVERB बनाया, और बिना एल वाई के भी बोल सकते हैं don't talk so loud. Don't, ये दोनों वाक्यों को गौर से देखें। He spoke to me in a loud voice और don't talk to me so loud. Don't talk to me so loud. एक में वो संज्ञा की विशेषता बता रहा है इसलिए एडजेक्टिव है लाउड, और एक में वो क्रिया की विशेषता बता रहा है इसलिए ADVERB है। तो हम क्या कहने चाह रहे हैं कि दिखने में क्रिया विशेषणों का रूप वही विशेषण का ही रूप होता है, लेकिन अलग-अलग उपयोग हो जाते हैं। Ram is our fast bowler. Bowler क्या हुआ? बॉलर क्रिया है क्या? नहीं, बॉलर संज्ञा है। संज्ञा की विशेषता बता रहा है। कैसा बॉलर? फास्ट बॉलर, तेज गेंदबाज। तो फास्ट क्या हुआ? एडजेक्टिव। दूसरी ओर Ram can bowl fast.
Ram can bowl fast, शब्द वही फास्ट है और यहाँ फास्ट किसकी विशेषता बता रहा है? क्रिया की। क्या क्रिया? गेंद करने की क्रिया, बॉलिंग करने की क्रिया। बॉलिंग करने की क्रिया की विशेषता बता रहा है और कह रहा है कि Ram can bowl fast, Ram तेज गेंद डाल सकता है। कैसी गेंद डाल सकता है? गेंद डालना, तेज गेंद डालना, गेंद डालना की विशेषता बता रहा है। He lives in the next house, he lives in the next house. ये तो हो गया वह अगले मकान में रहता है। तो अब ये क्या है? क्रिया। अगला क्या बता रहा है? मकान। किस, कौन से मकान? अगले मकान। मकान क्या है? संज्ञा है, तो ये एडजेक्टिव हुआ यहाँ। अब नेक्स्ट का ADVERB कैसे होगा? नेक्स्ट का ADVERB कैसे होगा? When I next see him I will talk to him, when I next see him I will talk. जब मैं अगली बार उससे मिलूंगा तब मैं बात करूं। मैं मिलूंगा, कब मिलूंगा? अगली बार। ADVERB है। और कौन सा ADVERB है? फ्रीक्वेंसी है या टाइम है? आप बताएं कौन सा ADVERB है? ADVERB ऑफ फ्रीक्वेंसी और ADVERB ऑफ टाइम। अगली बार मिलूंगा, भविष्य की बात कर रहा हूं। He went to the back entrance, he went to the back entrance, वह पीछे के एंट्रेंस में चला गया। बैक एंट्रेंस, कैसा एंट्रेंस? कहाँ का एंट्रेंस? बैक एंट्रेंस। और ये हो गया एडजेक्टिव क्योंकि एंट्रेंस संज्ञा है। और अब दूसरा गो बैक, वापस जाओ। जाओ की विशेषता बता रहा है, वापस जाओ। मैनर बता रहा है कैसे जाओ, वापस जाओ। ही गो बैक, तो उसकी विशेषता बता रहा है। So what I am trying to say here is forms of verb, same adjective can be used as adverb also. Same word can be used both as adjective as well as as adverb. Loud, loud. Fast, fast. Next, next. Back, back. Right? There is much truth in what he says. There is much truth in what he says. Much जो है, अच्छा इस वाक्य में एडजेक्टिव कौन सा है? पहले तो ये आपको आइडेंटिफाई करना होगा। या ADVERB कौन सा है पहले आइडेंटिफाई करिए। देयर नहीं, इज नहीं, ट्रूथ नाउन है, what he says, he says क्रिया हो गई, तो फिर कौन सा होगा? मच।
ट्रूथ कैसा ट्रूथ? मच, ज़्यादा सच्चाई नहीं है। कितनी सच्चाई? ज़्यादा सच्चाई, डिग्री। पर ये ADVERB है कि एडजेक्टिव है? सच्चाई क्या है? सच्चाई is noun, भाववाचक संज्ञा। सो इसलिए ये एडजेक्टिव होगा। अब मच का ADVERB देखिए, the patient is much better. Patient is much better, इसमें मच ADVERB हो गया। So I think you have understood same word being used both as adjective and as adverb. Now let's come to some exercise here. You see the words and, uh, try to use them as adjective. You see these verbs, I mean these adjectives, and use them as adverb. Very. Very का उपयोग करें आप एडजेक्टिव और ADVERB दोनों में। He is very tall. He is very tall. क्या है ये? और एडजेक्टिव क्या बना? वेरी गुड. इसमें वेरी एडजेक्टिव है और ऊंचा है वेरी टॉल, तो ये ADVERB है। सिमिलरली नियर, नियर मतलब पास, नियर यानी पास। अब इसके देखिए एडजेक्टिव और ADVERB दोनों में कैसे उपयोग होता है। He is so near to me that I cannot refuse him. He is so near to me और he is standing near to me. इसमें एक एडजेक्टिव है, एक ADVERB है। ऐसे ही मैं चार वर्ड और देता हूं आपके लिए, long, late, early and fast. Long, late, early and fast. You have to use these words and make sentences by using them as adjective and also as adverb. Same word, right? Next we come to next information, and that is, कई ADVERB ऐसे होते हैं जिनके दो रूप होते हैं। एक वह जिसके अंत में एल वाई होता है और दूसरा जो विशेषण की तरह होता है L Y. He sings very loud and he sings very loudly. मैंने आपको पहले ही बताया कि एल वाई लगाकर बहुत से शब्दों को हम एडजेक्टिव बना लेते हैं, बहुत से विशेषणों को हम एडजेक्टिव के रूप में बदल देते हैं। He sings very loud, वह बहुत ज़ोर से गाता है। And he singing he sing very loudly वह बहुत ज़ोर से गाता है। दोनों का अर्थ वही है। लेकिन बोलने की तरह एक में मैंने विशेषण के रूप में उपयोग किया, एक में हमने उसको ADVERB के रूप में उपयोग किया। ऐसे ही कभी कभी क्रिया विशेषण के दोनों रूप के अर्थ ही अलग अलग होते हैं। यहाँ तो मैंने लाउड यूज़ किया तो एक ही मीनिंग निकला, लेकिन अब अलग अलग अर्थ हो जाए, जैसे Ram works hard Ram works hard बहुत मेहनत से काम करता है, और I could hardly recognise him. कभी कभी क्रिया विशेषण के दोनों रूप के अर्थ अलग अलग होते हैं। हैं तो क्रिया विशेषण दोनों ही, याद रखिए, इसका अर्थ ये मत समझिएगा कि इनके अर्थ अलग हुए तो क्रिया विशेषण नहीं है, दोनों ही क्रिया विशेषण हैं पर अर्थ अलग अलग हो गया। उदाहरण के लिए राम वर्क्स हार्ड, कैसे काम करता है? बहुत हार्ड। और I could hardly see him, I could hardly meet him, I could hardly understand him. यहाँ पे दो ये भी ADVERB है लेकिन रूप अलग हो गया। सिमिलरली स्टैंड नियर, मेरे पास रहो दूर की तुलना में। स्टैंड नियर यानी मेरे पास रहो दूर की तुलना में। और Ram and Hari are nearly related, Ram and Hari are nearly related, वो दोनों लगभग, नियरली मतलब क्या हुआ, लगभग रिश्तेदार हैं। राम और हरि आर नियरली रिलेटेड, लगभग रिश्तेदार हैं। ऐसे ही ही अराइव्ड लेट, वह लेट आया। और I have not seen him lately. अब देखिए एल और एल वाई लगने से क्या अंतर पड़ गया। हाँ, एल वाई लगने से ओरिजिनल एडजेक्टिव में क्या अंतर पड़ गया, ये बात आपको बताई जा रही है। मैं फिर से दोहरा दूं, कभी कभी क्रिया विशेषण के दोनों रूप के अलग अर्थ हो जाते हैं। इसके पहले मैंने एक वाक्य बताया था, एक उदाहरण जिसमें क्रिया विशेषण के एक ही अर्थ निकलते हैं, एडजेक्टिव और क्रिया विशेषण के। यहाँ पर मैं बता रहा हूँ इनके अर्थ ही अलग निकलते हैं, यद्यपि दोनों ही ADVERB हैं, दोनों ही क्रिया विशेषण हैं। I have seen him, not seen him lately, मैंने निकट भविष्य में उसे नहीं देखा है। यहाँ पे देखिए क्या अर्थ हो गया, लेटली मतलब निकट भविष्य में। ही अराइव लेट मतलब वह लेट आया, विलंब से आया। तो लेट और लेटली में अंतर हो गया, नियर और नियरली में अंतर हो गया, हार्ड और हार्डली में अंतर हो गया। तो ये जो शब्द हैं ये दोनों ADVERB हैं, hard, hardly, near, nearly, late, lately, लेकिन दोनों का अर्थ ही बदल गया।
Certain adverbs, they are used as prepositions also. We are going to study preposition later after we complete adverb. But then what you should know is that prepositions are संबंध बोधक शब्द। प्रीपोजिशन जो हैं वो संबंध बोधक, संबंध की का बोध कराते हैं, वाक्यों में संबंध का बोध कराते हैं। जैसे he lives far from here, from here, here मतलब ये जगह, he lives far from here. यहाँ पे हियर की स्पेलिंग क्या है? एच ई आर ई, जगह बता रहा है, तो ADVERB ऑफ प्लेस हो गया। He comes from there, जगह बता रहा है। अब ये देयर और हियर क्या है? संबंध बोधक है। He comes from there. Similarly, I have heard that before now. I have heard that before now. अभी के पहले भी मैंने इसे सुना है। This time, now क्या बता रहा है? टाइम बता रहा है। तो क्या मैं बताना चाह रहा हूं इसमें आपको कि there are adverbs which are used as preposition. Preposition के बाद हम इनको यूज करते हैं फ्रॉम। जैसे यहां पे क्या हुआ? From here, from there, before, now. So इनका उपयोग प्रीपोजिशन के बाद संज्ञा जैसा उपयोग हो जाता है। संज्ञा, हियर क्या हुआ? संज्ञा हुई यहां, देयर वहां, नाउ अब। Since when have you been dancing? Since have you, since when have you been dancing? कब से डांस कर रहे हो? टाइम, कब से डांस कर रहे हो? Time. So this is what is an example कि क्रिया विशेषण का प्रयोग हम प्रीपोजिशन के बाद संज्ञा की तरह कर लेते हैं, राइट? कभी-कभी कुछ क्रिया विशेषणों का उपयोग, आ, विशेषण की तरह दिखता है, जैसे, आ, उसमें पार्टिसिपल, कृदंत, हिंदी में उसे कृदंत कहते हैं। जैसे the then king, the then king, उस समय का राजा। यहाँ देन क्या हो गया?
जबकि मैं बात कर रहा हूँ उस समय का राजा, द किंग देन रूलिंग. पूरा वाक्य क्या बनेगा? The king then ruling was Ashoka. The then king Ashoka या the king who was ruling namely Ashoka. तो देन क्या बता रहा है? देन बता रहा है हम उसका विशेषण की तरह उसको एक तरीके से उपयोग उस समय का। ए डाउन ट्रेन आपने सुना होगा, up train and down train. Down train मतलब क्या? डाउन मतलब नीचे, पर डाउन ट्रेन का अर्थ क्या होता है? नीचे नहीं होता। डाउन ट्रेन का अर्थ मतलब वापस आने वाली ट्रेन। अप ट्रेन मतलब जाने वाली ट्रेन, डाउन ट्रेन मतलब आने, अप मतलब ऐसे जाना नहीं, अप मतलब जाने वाली ट्रेन, डाउन माने आने वाली ट्रेन। अब यहाँ पर भी देख लीजिए कि कैसे up going train, down going train, up going train, down going train. So this is how we can also feel at times confused that uh, adverbs look like adjectives, but इनके पीछे विशेषण छुपा हुआ है, right? Now let's see one more example. How we use definite article the. The का उपयोग क्या अंतर ले आता है? जैसे the more the merrier, the more the merrier, जितना ज्यादा खाओगे उतना ही मजा आएगा। तो यहाँ पे जितना जो शब्द है वो क्या बता रहा है? Adverb. The more the merrier, the fewer the better, जितना कम उतना अच्छा। कई बार बोलते हैं ना, अरे जितने कम लोग आए उतना ही अच्छा होगा। कितनी आइसक्रीम खाओगे? The more the merrier, अरे जितना दो उतना खाएँ। तो जितना उतना जो है वो क्या बता रहा है? ADVERB बता रहा है, बिकॉज़ ये क्रिया की विशेषता बता रहा है। क्रिया की विशेषता, खाने की विशेषता, जितना दो उतना, देने की जितना दो उतना खाएँ, खाने की विशेषता उतना, देने जितना। तो यहाँ पर ये दी के उपयोग के साथ भी कई बार इस पार्टिसिपल के उपयोग के साथ ही डेफिनेट आर्टिकल के उपयोग के साथ हम इसको एक तरीके से उपयोग कर लेते हैं। And then we can make use of this the at times to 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 make use of adverb. एक चीज़ आपको बस यहाँ ध्यान रखनी है, जब मैंने आपको कहा कि दी आर्टिकल का क्रिया विशेषण की तरह हम उपयोग कर लेते हैं दी आर्टिकल का, जो अदरवाइज आर्टिकल है, तो ये हमेशा केवल उत्तरावस्था यानी कंपैरेटिव डिग्री में ही इसका उपयोग होता है। आपको यदि डिग्री एडजेक्टिव के समय जो पढ़ाया गया था उसको देखेंगे तो तीन डिग्री होती है, मूल अवस्था, उत्तरावस्था, उत्तमावस्था, राइट। बीच वाली जो अवस्था है वो उत्तरावस्था होती है, जो तुलना होती है, जिसमें किससे तुलना होती है? मूल अवस्था से। तो यानी गुड, बेटर, बेस्ट। बेटर क्या है? उत्तरावस्था है। Better than what? Better than the first one. Better than third one नहीं होगा, थर्ड वाला तो बेस्ट है। तो better than the first one, मूल अवस्था, first degree. In other word, whenever we use the as adverb, we always use it with the उत्तरावस्था, with the second degree. The good, the merrier, the better, the merrier, the fewer, the better. तो आप देखेंगे दोनों में सेकंड फॉर्म आ रहा है, सेकंड फॉर्म ऑफ एडजेक्टिव आ रहा है, सेकंड डिग्री ऑफ एडजेक्टिव आ रहा है। सो you must remember, क्रिया विशेषण दी को यदि क्रिया विशेषण के युग में यूज कर रहे हैं तो हमेशा उसके साथ सेकंड डिग्री आएगा एडजेक्टिव का। अंतिम बात जो आपको इस संबंध में समझनी है वो है कि समय, प्लेस, टाइम, डिस्टेंस, दूरी, हाँ, वजन, माप आदि के क्रिया विशेषणात्मक शब्दों को व्यक्त करने के प्रायः क्रिया विशेषण की तरह ही यूज करते हैं। जैसे उदाहरण के लिए ही वेंट होम, प्लेस है, ही वेंट होम। तो हम इस यहाँ क्या कहना है, क्रिया विशेषणात्मक संबंध को व्यक्त करने का प्रयोग प्रायः क्रिया विशेषण की तरह ही होता है। होम, ही वेंट, कहाँ गया? घर गया। तो ये यहाँ पे होम क्या हो गया? क्रिया विशेषण हो गया, क्योंकि वो किसकी विशेषता बता रहा है? जाने की। कहाँ? घर। जाने की विशेषता बता रहा है। Similarly the cloth measures three metres, the cloth measures three metre. Measures नाप, नाप, नाप होना, टू मेजर मतलब नाप होना। थ्री मीटर्स क्वांटिटी बता रहा, so it's adverb. The last is the wound was skin deep.
वुंड मतलब चोट। वुंड वॉज़ स्किन डीप, चमड़े जितना ही था, चोट जो उसको लगी थी बहुत सतही थी, चमड़ी में लगी थी बस। The wound was skin deep, चमड़ी जो थी वो कितनी लगी थी उसको, मतलब उसको चोट कितनी लगी थी, केवल ऊपर सतही चमड़ी में ही लगी थी, अंदर ज़्यादा घायल नहीं हुआ। तो अब कितनी लगी थी इसको बताने के लिए क्या शब्द यूज़ कर रहे हैं, स्किन। तो स्किन क्या हो गया, ADVERB. और वैसे तो हम देखते हैं कि ये संज्ञा है, तो हम इसको इस तरीके से भी यूज़ कर सकते हैं। होम संज्ञा थी, मीटर्स संज्ञा है, स्किन संज्ञा है। So there are situation when we can use these nouns as adverb, and that is what is done in good English.